हेलो दोस्तों, चलिए तो हम लोग देख रहे हैं घटना चक्र वार्षिकांक दृष्टि। तो इसमें शुरू किया था हम लोगों ने राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य को शुरू किया था और हम लोग देख चुके हैं Ayushman Bharat P M J A Y तक योजना तक, ठीक है, आयुष्मान भारत योजना तक। अब इसमें बात करते हैं हम लोग स्कूल शिक्षा गुणवा गुणवत्ता सूचकांक, स्कूल शिक्षा गुणवत्ता सूचकांक एस ई क्यू आई, ठीक है, ये सभी एक जगह मिल जाएंगे आप लोगों को। घटना चक्र दृष्टि नाम से प्लेलिस्ट में सूची बनी हुई है, उसी में डले हुए हैं, ठीक। नीति आयोग द्वारा नीति आयोग द्वारा विकसित स्कूल शिक्षा गुणवत्ता सूचकांक में राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा स्कूली शिक्षा में सुधार के क्षेत्र में किए गए विविध प्रयासों का सटीक आकलन कर उन्हें और प्रभावी बनाने के लिए बेहतर क्रियाविधियों का निर्माण करना चाहिए शामिल है। इसमें तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को नीति आयोग द्वारा स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए स्कूल शिक्षा गुणवत्ता सूचकांक को जारी किया गया। यह सूचकांक का प्रथम संस्करण है जिसे नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार द्वारा जारी किया गया। इस सूचकांक को विकसित करने में मानव संसाधन विकास मंत्रालय, विश्व Bank तथा इस क्षेत्र के विशेषज्ञों ने सहयोग किया है। इस सूचकांक में तीस महत्वपूर्ण संकेतक शामिल हैं जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के वितरण का आकलन करते हैं। इन संकेतकों को दो श्रेणियों में विभाजित किया गया है, परिणाम, दूसरा है शासन प्रक्रिया सहायता। शीर्ष तथा निम्न प्रदर्शन करने वाले राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची देखें तो <clears throat> राज्य केंद्र शासित प्रदेश समग्र प्रदर्शन रहा है इनका। प्रथम तीन की बात करें तो बड़े राज्यों में केरल पहले नंबर पर, दूसरे पर केरल, दूसरे पर राजस्थान, तीसरे पर कर्नाटक। पहले पर केरल, दूसरे पर राजस्थान, तीसरे पर कर्नाटक। अंतिम तीन की बात करें, पंजाब अठारहवें नंबर पर, जम्मू कश्मीर उन्नीसवें नंबर पर, उत्तर प्रदेश बीसवें नंबर पर। छोटे राज्यों की बात करें, छोटे राज्यों में मणिपुर फर्स्ट नंबर पर, त्रिपुरा सेकंड पर और गोवा तीसरे पर। छोटे राज्यों में अंतिम की बात करें तो सिक्किम छठवें, मेघालय सातवें, आठवें नंबर पर अरुणाचल प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो चंडीगढ़ पहले नंबर पर, दूसरे पर दादर एवं नगर हवेली, फिर तीसरे पर दिल्ली। और निम्न की बात करूं तो पांचवें नंबर पर है दमन द्वीप, फिर है अंडमान निकोबार छठवें पर, सातवें पर लक्षद्वीप।
राज्य केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें विद्यमान रैंकिंग, तो बड़े राज्यों में हरियाणा पहले पर, दूसरे पर असम, तीसरे पर उत्तर प्रदेश, अठारहवें नंबर पर झारखंड है निम्न में, उन्नीसवें नंबर पर उत्तराखंड, बीसवें पर कर्नाटक। छोटे राज्यों की बात करें तो मेघालय, नागालैंड और गोवा पहले नंबर, पहला, दूसरा, तीसरा और छठवां सिक्किम को, सातवां मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश को आठवां। केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो दमन दीव, दूसरे पर दादर दादरा एवं नगर हवेली और तीसरे पर पुडुचेरी, लक्षद्वीप पांचवें, छठवें पर चंडीगढ़, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। याद रखिए ये सोलह सत्रह की है और ये पंद्रह सोलह और संदर्भ में वर्ष दो हज़ार अठारह में। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। इकतीस मई दो हज़ार उन्नीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एन डी ए सरकार की द्वितीय कार्यकाल की प्रथम मंत्रिमंडल बैठक संपन्न हुई। इस बैठक के दौरान लिए गए एक ऐतिहासिक निर्णय के तहत किसानों हेतु एक पेंशन योजना स्वीकृति प्रदान की गई। बारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रांची झारखंड में प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना का शुभारंभ किया। यह योजना नौ अगस्त दो हज़ार उन्नीस से प्रभावी है। यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। यह एक स्वैच्छिक एवं अंशदान आधारित पेंशन योजना है, जिसमें दो हेक्टेयर तक की खेती योग्य भूमि वाले देश के सभी छोटे एवं सीमांत किसान लाभान्वित होंगे। ऐसा अनुमान है कि इस योजना को लागू होने की प्रथम तीन वर्षों में लगभग पाँच करोड़ छोटे एवं सीमांत किसान इससे लाभान्वित होंगे। इस योजना के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली वित्तीय सहायता पी एम किसान योजना के तहत प्रदत्त सहायता के अतिरिक्त होगी। किसानों के लिए इस योजना में शामिल होने के लिए अठारह से चालीस वर्ष निर्धारित है आयु। साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने पर तीन हजार रुपये न्यूनतम निर्धारित पेंशन दिए जाने का प्रावधान है। इस योजना के पात्र किसान द्वारा किए गए अंशदान के बराबर राशि केंद्र शासन केंद्र सरकार पेंशन निधि में जमा कराएगी। उल्लेखनीय है कि पात्र किसान साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के करने तक प्रति माह पचास रुपये से दो सौ रुपये तक का अंशदान इस योजना में प्रदान कर सकता है। योजना में पेंशन प्राप्त करने के दौरान लाभार्थी किसान की मृत्यु होने की स्थिति में उसकी पत्नी पति पत्नी पारिवारिक पेंशन द्वारा प्राप्त करने का हकदार होगा। इस स्थिति पर उसे लाभार्थी द्वारा प्राप्त की जा रही है पचास प्रतिशत पेंशन के रूप में प्राप्त होगी। अंशदान करने की अवधि के दौरान ही अंशदानकर्ता की मृत्यु होने पर उसके पति पत्नी के सामने नियमित अंशदान भुगतान द्वारा भुगतान को जारी रखने का विकल्प खुला होगा। इस योजना की एक खास बात यह भी है कि लाभार्थी किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से प्राप्त लाभ से सीधे इस योजना में अपना मासिक अंशदान करने का विकल्प चुन सकता है। यह ही एक नमूने सी योजना है जिसके अंतर्गत किसानों को सामाजिक सुरक्षा कवर उपलब्ध कराने हेतु केंद्र सरकार तीन वर्ष की अवधि में अपने अंशदान के रूप में दस हजार सात सौ चौहत्तर दशमलव पचास करोड़ रुपए व्यय करेगी। अब बात करते हैं राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर के बारे में, ठीक है, एन आर सी के बारे में। असम में अवैध प्रवासियों की पहचान कर उन्हें निर्वासित करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ उन्यासी और पचासी के मध्य उन्यासी से पचासी के मध्य असम आंदोलन चलाया गया था, जिसका अंत असम समझौते पर हस्ताक्षर के साथ हुआ। इस समझौते के तहत असम में पच्चीस चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर, याद रखिए चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद प्रवेश करने वाले बांग्लादेश की के अवैध प्रवासियों की पहचान करें उन्हें निर्वासित करने का प्रावधान है। याद रखिए ये डेट चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर। इकतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को असम के नागरिक रजिस्टर की अंतिम सूची जारी की गई। एन आर सी के तत्कालीन राज्य समन्वयक प्रतीक हजेला के अनुसार एन आर सी की अंतिम सूची में शामिल करने के लिए कुछ कुल इकतीस हजार एक सौ इक्कीस दशमलव सॉरी तीन करोड़ ग्यारह लाख इक्कीस हजार चार लोगों को योग्य पाया गया, जबकि उन्नीस लाख से अधिक लोगों को अंतिम सूची में स्थान नहीं मिला। ठीक है, याद रख लीजिए तीन करोड़ ग्यारह लाख इक्कीस हजार चार लोगों को योग्य पाया गया और अभी भी उन्नीस लाख से अधिक लोगों को नाम सूची में नहीं, अंतिम सूची में शामिल नहीं किए गए उन लोग विदेशी टीम ट्रिब्यूनल के समक्ष अपील कर सकते हैं। इससे पूर्व तीस जुलाई दो हज़ार अठारह को नागरिक रजिस्टर का पूर्ण मसौदा प्रस्तुत किया गया था। इस मसौदे में कुल तीन करोड़ उनतालीस उनतीस लाख इक्यानवे हजार तीन सौ चौरासी आवेदन पत्रों में से दो करोड़ नवासी लाख तिरासी हजार छः सौ सतहत्तर लाख सतहत्तर नाम शामिल किए गए थे। शेष चालीस लाख सात हजार सात सौ सात नाम मसौदे में शामिल नहीं किए जाने योग्य घोषित किए गए। तो आपको याद रखना उन्नीस लाख अभी भी बाकी हैं जिन्हें इस सूची में स्थान नहीं दिया गया। और याद रखना चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद प्रवेश करने वाले बांग्लादेश के अवैध प्रवासियों की पहचान करें उन्हें निर्वासित करने का प्रावधान है। ठीक है, चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर।
उल्लेखनीय है कि असम में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर का अद्यतनीकरण भारतीय नागरिक अधिनियम उन्नीस सौ पचास, नागरिकता नागरिकता का पंजीकरण एवं राष्ट्रीय पहचान पत्रों का वितरण नियम दो हज़ार तीन के प्रावधानों के अनुसार किया जा रहा है। उच्चतम न्यायालय के निर्देशों का अनुकरण अनुसरण में असम में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर के अद्यतनीकरण की प्रक्रिया दिसंबर दो हज़ार तेरह में आरंभ हुई थी। उल्लेखनीय है कि नवंबर दो हज़ार उन्नीस में असम के लोक सेवा अधिकारी हितेश देव शर्मा एन आर सी के नए राज्य समन्वयक नियुक्त किए गए। अब बात करते हैं फिट इंडिया अभियान की। फिटनेस का संबंध स्वास्थ्य से है। एक स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति एक स्वस्थ परिवार, एक स्वस्थ समाज और एक स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण कर सकता है। उल्लेखनीय है कि वर्ष दो हज़ार अठारह में तत्कालीन खेल मंत्री राज्यवर्धन राठौर ने सोशल मीडिया के माध्यम से हम फिट तो इंडिया फिट नामक अभियान की शुरुआत की थी। उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में फिट इंडिया अभियान की शुरुआत की। राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष उन्नीस उनतीस अगस्त को हॉकी जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। फिट इंडिया अभियान भारत सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है। केंद्र सरकार द्वारा फिट इंडिया अभियान के लिए एक सलाहकारी समिति का गठन किया गया। इस समिति में सरकारी अधिकारी, भारतीय ओलंपिक संघ, राष्ट्रीय खेल महासंघों आदि के सदस्य तथा फिटनेस फिटनेस को बढ़ावा देने वाले व्यक्तियों को शामिल किया गया। खेल मंत्री केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू इस अट्ठाईस सदस्यीय समिति के अध्यक्ष हैं। निजी निकाय जैसे भारतीय उद्योग संघ परिसंघ, Reliance Foundation, J S W cement, J S W payment, Tata trust, ASSOCHAM India, FICCI आदि के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल किए गए। अब बात करते हैं बाल कल्याण सूचकांक के बारे में। भारत में बाल संरक्षण एवं कल्याण से संबंधित सर्व प्रमुख योजना समेकित बाल विकास सेवा है, जिसके तहत आंगनवाड़ी सेवा, राष्ट्रीय पोषण मिशन, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, किशोरियों के किशोरियों के लिए स्कीम, राष्ट्रीय शिशु गृह स्कीम और बाल संरक्षण जैसी योजनाएं शामिल हैं। सत्ताईस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को गैर सरकारी संगठन वर्ल्ड विजन इंडिया और I F M R lead द्वारा नई दिल्ली में बाल विक बाल कल्याण बा, भारत बाल कल्याण रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट में बाल कल्याण सूचकांक के माध्यम से भारत में बाल कल्याण की स्थिति पर प्रकाश डाला गया। बाल कल्याण सूचकांक बच्चों के कल्याण को व्यापक रूप से मापने हेतु डिजाइन किया गया एक साधन है। बाल कल्याण सूचकांक में तीन आयाम हैं।
स्वस्थ व्यक्तित्व विकास, सकारात्मक रिश्ते, सुरक्षात्मक संदर्भ। उपयुक्त तीन आयामों पर ध्यान केंद्रित करते हुए बाल कल्याण सूचकांक के विकास में हेतु चौबीस संकेतक संकेतकों का चयन किया गया है। बाल कल्याण सूचकांक में केरल स्कोर है जीरो छिहत्तर जीरो दशमलव छिहत्तर, तमिलनाडु स्कोर है इसका जीरो दशमलव सड़सठ, हिमाचल प्रदेश जीरो दशमलव सड़सठ। क्रमशः ये तीन स्थान हासिल किए हैं। केरल ने पहला, तमिलनाडु ने दूसरा, हिमाचल प्रदेश ने तीसरा। सिक्किम, गोवा, पंजाब एवं मिजोरम क्रमशः चौथे, पांचवें और छठे, सातवें स्थान पर है, याद रखना। नागालैंड, मणिपुर, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा जैसे राज्यों ने सूचकांक के मानकों और संकेतकों के आधार पर औसतन प्रदर्शन किया है। औसत से निम्न प्रदर्शन करने वाले राज्यों में छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा, बिहार, हरियाणा, महाराष्ट्र। सूचकांक में सबसे निचले पायदान पर स्थित राज्यों में गुजरात, तेलंगाना राज्य, असम, आंध्र प्रदेश, मेघालय, झारखंड और मध्य प्रदेश हैं, जिन्हें बाल कल्याण के मुद्दों पर सर्वाधिक ध्यान आकर्षण करने की आवश्यकता है। केंद्र शासित प्रदेशों में पुडुचेरी का प्रदर्शन संतोषजनक है। अब बात करते हैं हम लोग जल समग्र जल प्रबंधन सूचकांक दो पॉइंट जीरो। भारत में विश्व की लगभग सत्रह प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है, लेकिन यहाँ विश्व के मात्र चार प्रतिशत ताजे जल के संसाधन ही विद्यमान है। जल संसाधन के कुशल प्रबंधन में राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के निष्पादन के आकलन एवं उसमें सुधार के लिए उपयोगी साधन के रूप में नीति आयोग वर्ष दो हज़ार अठारह में समग्र जल प्रबंधन सूचकांक का पहला संस्करण जारी किया था। भारतीय राज्यों में प्रभावी जल प्रबंधन को सक्षम बनाए बनाने हेतु नीति आयोग ने समग्र जल प्रबंधन सूचकांक का विकास किया है। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक दो पॉइंट जीरो नौ विषयों पर आधारित है, जिसमें शामिल है भूजल, सतही जल, पुनर्भरण, प्रमुख तथा मध्यम सिंचाई, जल संभरण विकास, सिंचाई प्रबंधन, खेतों का जल उपयोग, ग्रामीण एवं शहरी जल आपूर्ति और नीति एवं प्रशासन। इन नौ विषयों को पुनः अट्ठाईस संकेतकों में विभाजित किया गया है। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक में राज्यों को तीन विशेष समूह यथा गैर हिमालयी राज्य, पूर्वोत्तर तथा हिमालयी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों भी विभाजित किया गया है। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक दो पॉइंट जीरो नीति आयोग द्वारा तेईस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जारी किया गया, जिसमें पच्चीस राज्यों, दो केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक टू पॉइंट ज़ीरो में आधार वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के समान संदर्भ वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए विभिन्न राज्यों को स्कोर प्रदान किया गया। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक में गैर हिमालयी राज्यों में गुजरात ने संदर्भ दो हज़ार सत्रह अठारह में विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी अपना स्थान बरकरार रखा है। पहला। पूर्वोत्तर हिमालयी राज्यों में बात करें तो हिमाचल प्रदेश दो हज़ार सत्रह अठारह में शीर्ष पर रहा है। केंद्र शासित प्रदेशों केंद्र शासित राज्यों ने पहली बार अपने आंकड़े प्रस्तुत किए हैं, जिसमें पुडुचेरी उनतालीस स्कोर के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है। उसके बाद दिल्ली का स्थान बीस है, स्कोर है, दूसरा है इसका और स्कोर है इसका बीस। सूचकांक में दो हज़ार पंद्रह सोलह सोलह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह के मध्य सूचकांक स्कोर में परिवर्तन के मामले में गैर हिमालयी राज्यों में हरियाणा तथा पूर्वोत्तरी और हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड शीर्ष पर रहे। समग्र जल प्रबंधन सूचकांक दो पॉइंट ज़ीरो में विभिन्न राज्यों की रैंकिंग एवं स्कोर देखते हैं। गैर हिमालयी राज्यों की रैंकिंग एवं स्कोर, ठीक है, ये दो हज़ार सत्रह अठारह का स्कोर है, ये राज्य है, वर्ष सत्रह अठारह और वर्ष ग्यारह अठारह सोलह सत्रह, ठीक है। स्कोर है पचहत्तर, गुजरात पहले नंबर पर, इस बार भी गुजरात है और पिछली बार भी गुजरात था। फिर है आंध्र प्रदेश, ये चौहत्तर है इसका स्कोर, इस बार दूसरे नंबर पर है, पिछली बार तीसरे नंबर पर था। इकहत्तर के साथ मध्य प्रदेश तीसरे नंबर पर है, पिछली बार दूसरे नंबर पर था मध्य प्रदेश। गोवा की बात करें तो ये चौथे नंबर पर है, पिछली बार ग्यारहवें नंबर पर था। कर्ना बात करते हैं उनसठ स्कोर के साथ कर्नाटक चौथे नंबर पांचवें नंबर पर, पिछली बार चौथे नंबर पर रहा था, ठीक है। फिर अंठावन स्कोर के साथ तमिलनाडु सातवें नंबर छठवें नंबर पर, पिछली बार सातवें नंबर पर रहा। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा सातवें नंबर पर है इस बार, पिछली बार सोलह पर था, ठीक है, ये पढ़ लेना। उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश उनतालीस स्कोर के साथ पंद्रहवें स्थान पर है, पिछली बार भी पंद्रहवें स्थान पर है। झारखंड की बात करें तो झारखंड चौंतीस स्कोर के साथ सत्रहवें नंबर पर है और पिछली बार भी सत्रहवें स्थान पर था। अब बात करते हैं हम लोग state roof top solar attractiveness index सरल दो हज़ार अठारह उन्नीस। भारत सरकार वर्ष दो हज़ार बीस तक एक सौ पचहत्तर गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता हासिल करने का महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा गया है। इसमें सौ गीगावाट सौर ऊर्जा, साठ गीगावाट पवन ऊर्जा, दस गीगावाट बायोमास ऊर्जा, पाँच गीगावाट लघु जल विद्युत क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य शामिल है। उल्लेखनीय सौ गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता के लक्ष्य में सिर्फ चालीस गीगावाट क्षमता का सृजन रूफटॉप सोलर क्षेत्र में किया जाना है।
इक्कीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को केंद्रीय विद्युत और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा राज्य मंत्री आर के सिंह ने state rooftop solar attractiveness index सरल जारी किया है। यह सूचकांक छतों पर सौर ऊर्जा परियोजनाओं के विकास को आकर्षक बनाने की दृष्टि से देश में राज्यों का मूल्यांकन करता है। इस सूचकांक का लक्ष्य रूफटॉप सौर परियोजना को स्थापित करने में भारतीय राज्यों की तत्परता के आधार पर इनका मूल्यांकन करता है। इस सूचकांक में कर्नाटक को अठहत्तर दशमलव आठ स्कोर के साथ प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, याद रखिए, इसे मिला है ए प्लस प्लस ग्रेड। ठीक है, फिर इसके उपरांत तेलंगाना बहत्तर दशमलव दो स्कोर के साथ दूसरे स्थान पर, गुजरात तीसरे स्थान पर है सड़सठ दशमलव नौ के साथ, आंध्र प्रदेश चौथे नंबर पर। उत्तर प्रदेश की बात करें तो छब्बीस दशमलव पाँच स्कोर के साथ बीसवें स्थान पर, इसे बीस प्लस ग्रेड मिला है, बी प्लस ग्रेड। इस सूची में अंतिम स्थान इकतीसवें स्थान पर जम्मू कश्मीर है, जिसे चौदह दशमलव चार स्थित स्कोर मिला है। सरल को नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, Shakti sustainable energy foundation, H O S M S O M Ernst and Young के सहयोग से डिजाइन किया गया है, याद रखिए। अब बात करते हैं हम लोग अखिल भारतीय उच्चतर शिक्षा सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार अठारह उन्नीस। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा अगस्त दो हज़ार उन्नीस में अखिल भारतीय उच्चतर शिक्षा सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी की गई है। ज्ञातव्य है कि इसमें All India Survey on High Education, Akhil Bharatiya उच्चतर शिक्षा वेब पोर्टल पर कुल नौ सौ तिरानवे विश्वविद्यालय, उनतालीस हजार नौ सौ इकतीस महाविद्यालय, दस हजार सात सौ बावन स्टैंड अलोन संस्थाएं सूचीबद्ध हैं। इनमें से इस सर्वेक्षण में नौ सौ बासठ विश्वविद्यालयों, अड़तीस हजार एक सौ उन्यासी महाविद्यालयों, नौ हजार एक सौ नब्बे स्टैंड अलोन संस्थाओं ने भाग लिया है। इस रिपोर्ट के अनुसार कॉलेजों की सर्वाधिक संख्या वाले आठ राज्यों राज्य हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, हरियाणा, तमिलनाडु, गुजरात और मध्य प्रदेश। देश में महिला विश्वविद्यालयों की कुल संख्या सोलह है। कॉलेजों की संख्या की दृष्टि से आठ सौ अस्सी कॉलेजों के साथ बेंगलोर नगर शीर्ष स्थान पर है। इसके बाद जयपुर पाँच सौ छप्पन के साथ दूसरे स्थान पर। साठ दशमलव तिरपन प्रतिशत कॉलेज ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित हैं। ग्यारह प्रतिशत कॉलेज विशेष रूप से महिलाओं के लिए है। भारत में उच्च शिक्षा में सकलन सकल नामांकन अनुपात दो हज़ार अठारह उन्नीस में बढ़कर छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत हो गया।
वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में सकल नामांकन अनुपात छात्रों के लिए छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत, छात्राओं के लिए छब्बीस दशमलव चार प्रतिशत है। सकल नामांकन अनुपात अनुसूचित जातियों के लिए वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में तेईस दशमलव जीरो प्रतिशत हो गया, जबकि अनुसूचित जनजातियों के लिए दो हज़ार अठारह उन्नीस में सत्रह दशमलव दो प्रतिशत हो गया। उच्च शिक्षा में कुल नामांकन लगभग सैंतीस दशमलव चार मिलियन है, जिसमें महिलाओं की भागीदारी अड़तालीस दशमलव छह प्रतिशत है। छात्रों के नामांकन की संख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश शीर्ष स्थान पर है, इसके बाद महाराष्ट्र और तमिलनाडु का स्थान है। एक सौ चौंसठ विभिन्न देशों से लगभग सैंतालीस हजार चार सौ सतहत्तर सॉरी सैंतालीस हजार चार सौ सत्ताईस विदेशी छात्रों का नामांकन उच्च शिक्षा में हुआ है। भारत में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विदेशी छात्रों की सर्वाधिक संख्या नेपाल में छब्बीस दशमलव अट्ठासी प्रतिशत, इसके बाद क्रमशः अफगानिस्तान नौ दशमलव आठ प्रतिशत, बांग्लादेश चार दशमलव अड़तीस प्रतिशत, सूडान चार दशमलव जीरो दो प्रतिशत। अखिल भारतीय स्तर पर प्रत्येक सौ पुरुष अध्यापकों को अध्यापकों पर तिहत्तर महिला अध्यापक हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन दो हज़ार उन्नीस। ई गवर्नेंस को सामान्यतः नागरिकों को सरकारी सेवाएं प्रदान करने, व्यावसायिक उद्यमों के साथ बातचीत करने तथा सरकारी सरकार की विभिन्न एजेंसियों के बीच तीव्र, सुविधाजनक और पारदर्शी तरीके से संप्रेषण और आदान प्रदान करने हेतु सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के अनुसार अनुप्रयोग के रूप में परिभाषित किया गया है। आठ से नौ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को ई गवर्नेंस में बयालीसवें सॉरी बाईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन मेघालय की राजधानी शिलांग में किया गया है। याद रखिए, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस का बाईसवां सम्मेलन मेघालय की राजधानी शिलांग में किया गया है। इस सम्मेलन का मुख्य थीम या विषय था डिजिटल इंडिया, सफलता से उत्कृष्टता। ई गवर्नेंस सम्मेलन दो हज़ार उन्नीस का आयोजन प्रशासनिक सुधार व लोक शिकायत विभाग, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारत सरकार तथा मेघालय सरकार द्वारा मिलकर किया गया है। यह प्रथम अवसर है जब इस सम्मेलन का आयोजन देश के पूर्वोत्तर क्षेत्र में किया गया है। यह सम्मेलन नई सरकार में प्रशासनिक सुविधा सुधार और लोक शिकायत की शिकायत विभाग की सौ दिवसीय पहलों का हिस्सा है। इस सम्मेलन में अट्ठाईस राज्यों तथा सभी केंद्र शासित प्रदेशों ने भागीदारी की है। ठीक है, बीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन के दौरान शिलांग घोषणा पत्र जारी किया गया। उल्लेखनीय है कि राष्ट्रीय ई गवर्नेंस का सम्मेलन का आयोजन वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से प्रतिवर्ष किया जा रहा है। ठीक है, अब बात करते हैं दसवीं मेकांग गंगा सहयोग मंत्री स्तरीय बैठक। मेकांग गंगा सहयोग एम जी सी एक उपक्षेत्रीय सहयोग संगठन है। भारत तथा पांच आसियान देश जिनमें Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam शामिल हैं, यह नाम इस क्षेत्र की दो बड़ी नदियों गंगा और मेकांग के नाम पर रखा गया है। इसका लक्ष्य इन दोनों नदी घाटियों में रहने वाले लोगों के बीच घनिष्ठ संपर्क बढ़ाना और सदस्य देशों के बीच पर्यटन, संस्कृति, शिक्षा, परिवहन तथा संचार के क्षेत्र में सहयोग में वृद्धि करना है। इसकी संख्या दस नवंबर दो हज़ार को B B N B N तीन एन लाओस में की गई। बी एन तीन एन लाओस में की गई। एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस को बैंकॉक थाईलैंड में दसवीं मेकांग गंगा सहयोगी सहयोग मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया। ऐसा बैठक की अध्यक्षता संयुक्त रूप से वियतनाम के उप प्रधानमंत्री फॉम बिन मेन तथा भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने की। बैठक के दौरान मे, मेकांग गंगा सहयोग कार्य योजना दो हज़ार उन्नीस से बाईस को अपनाया गया। इस योजना के अंतर्गत मेकांग गंगा सहयोग में सात क्षेत्रों नामता पर्यटन और संस्कृति शिक्षा, सार्वजनिक शिक्षा और पारंपरिक चिकित्सा, कृषि और संबद्ध क्षेत्र, परिवहन, संचार तथा सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग के साथ सहयोग के तीन नए क्षेत्र जल संसाधन प्रबंधन, विज्ञान प्रौद्योगिकी, कौशल विकास और क्षमता निर्माण में परियोजना आधारित सहयोग की परिकल्पना की गई है। आसियान में कनेक्टिव परियोजनाओं के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के रियायती ऋण की भारत की घोषणा का स्वागत किया गया है। कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, वियतनाम में भारत निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए एक परियोजना विकास कोष के अंतर्गत पाँच मिलियन भारतीय रुपए के योगदान के भारत की प्रतिबद्धता का स्वागत किया है। ज्ञातव्य है कि ग्यारहवीं मेकांग गंगा सहयोग मंत्री स्तरीय बैठक वर्ष दो हज़ार बीस में वियतनाम में प्रस्तावित है, याद रखना। अब बात करते हैं अटल समुदाय नवाचार केंद्र। अटल नवाचार नवाचार मिशन नीति आयोग द्वारा परिकल्पित भारत सरकार की एक प्रमुख पहल है। इसका उद्देश्य नवाचार और उद्यमिता की संस्कृति तथा देश में नवाचार पारितंत्र को पर्याप्त बढ़ावा देना तथा एवं उद्यमशीलता की भावना को उत्प्रेरित करना है। इकतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को नई दिल्ली में केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने अटल समुदाय नवाचार केंद्र कार्यक्रम का शुरुआत शुभारंभ किया है। भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए नीति आयोग की प्रमुख पहल अटल नवाचार मिशन के तहत इस कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया है। इसका उद्देश्य देश के अल्पविकसित क्षेत्रों जहां नवाचार हेतु अवसंरचना एवं उपयुक्त परिवेश का अभाव है, में सामुदायिक नवाचार को बढ़ावा देना है। इस कार्यक्रम के तहत जिन क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा वे हैं श्रेणी सेकंड तथा श्रेणी थर्ड शहरों के क्षेत्र में श्रेणी शहरों के अल्प विकसित क्षेत्र, उत्तर पूर्व जम्मू कश्मीर, स्मार्ट शहर, आकांक्षी जिले, ग्रामीण तथा जनजातीय क्षेत्र। उपयुक्त वर्णित क्षेत्रों के व्यक्ति ये अटल समुदाय नवाचार नवाचार केंद्र की स्थापना हेतु आवेदन कर सकते हैं। एस सी आई सी की स्थापना निजी सार्वजनिक भागीदारी पी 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 मॉडल पद्धति के से अथवा सार्वजनिक लोक उपक्रम के एवं अन्य अन्य अभिकरणों के सहयोग से की जाएगी। इस कार्यक्रम को अटल नवाचार मिशन के द्वारा अधिकतम दो पॉइंट पाँच करोड़ रुपए तक की सहायता पाँच वर्षों की अवधि में प्रदान की जाएगी। उपयुक्त सहयोग राशि में प्रस्तावित एस सी आई सी का पूंजीगत एवं संचालन गत व्यय शामिल होगा, जो कुल परियोजना लागत का अधिकतम पचास प्रतिशत होगा। बात करते हैं देवांग दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना। दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना की परिकल्पना एवं एक भंडारण आधारित जल विद्युत परियोजना के रूप में की गई। इसका प्रमुख उद्देश्य बाढ़ की तीव्रता में कमी लाकर निचले क्षेत्रों को बाढ़ से सुरक्षित करना है। सोलह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को आर्थिक मामलों पर मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा अरुणाचल प्रदेश में दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना हेतु सोलह सौ करोड़ रुपए की पूर्व निवेश गतिविधियों पर व्यय को स्वीकृति प्रदान की गई है। इस परियोजना में कुल अनुमानित लागत है अट्ठाईस हजार अस्सी दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए। इस परियोजना की अनुमानित पूर्णता अवधि सरकारी मंजूरी प्राप्ति से नौ वर्ष है। यह परियोजना लोअर दिबांग घाटी जिले में दिबांग नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है पर अवस्थित है। इस परियोजना अंतर्गत दो सौ अठहत्तर मीटर ऊंचे बांध कंक्रीट गुरुत्व का निर्माण किया गया। पूर्ण रूप से निर्मित होने पर यह भारत का सबसे ऊंचा, याद रखिए, यह भारत का सबसे ऊंचा बांध होगा। यह भारत में निर्मित की जाने वाली सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। इस परियोजना के तहत अट्ठाईस सौ अस्सी मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाएगा। ठीक है, तो ये है दिव्या दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना घाटी। ठीक है, अगले आगे देखेंगे हम the state of the education report for India के बारे में। ठीक है, आगे बात करेंगे।